Hello everyone, welcome to electrical department institute for plasma research government of India company की तरफ से न्यू रिक्रूटमेंट निकल कर आ रही है फॉर 2024, जहां पर Freshers अप्लाई कर सकते हैं। यस, All India Eligible है। इस वैकेंसी में Diploma बीई B.tech के फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस का रिक्वायरमेंट नहीं है। सबसे अच्छी बात यह है कि आपने Diploma या बीई B.tech किसी भी ब्रांच से कर रखा है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा और आपको इसमें अप्लाई कैसे करना है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लीजिए ऐसे ही जेन्युइन और ऑथेंटिक जॉब अपडेट पाने के लिए। तो चलिए अब डाइव इन करते हैं वैकेंसी के मेन पीडीएफ पर। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये वैकेंसी रिलीज की गई है इंस्टीट्यूट फॉर प्लाज्मा रिसर्च, जो कि department of atomic energy government of India के अंडर में आता है। और अभी जो वैकेंसीज निकाली गई है आईपीआर गांधीनगर, तो यानी कि जो आपका जॉब लोकेशन होगा गांधीनगर में आपको देखने को मिलेगा। इस नोटिफिकेशन को आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहां पर आपको पहले ही बता दे रहे हैं ये वैकेंसी निकाली गई है ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए, बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है। अब आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। बात करते हैं यहाँ पर जो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए वैकेंसी निकाली गई है, तो अगर आपने बीई B.tech कर रखा है कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, civil engineering में, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन में, mechanical engineering, instrumentation and control engineering या फिर जनरल स्ट्रीम है आपका बीकॉम, बीए, बीबीए, तो आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसमें टोटल 32 वैकेंसी निकाली गई है। इसके अलावा टेक्नीशियन की बात करें तो टेक्नीशियन में देख सकते हैं टोटल 18 वैकेंसी निकाली गई हैं और ये सभी branch computer engineering, civil, electrical, electrical, electronics and communication, mechanical, instrumentation and control, ये सभी ब्रांच अप्लाई कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए जिस भी ब्रांच से आप अप्लाई कर रहे हैं उसमें आपके पास बीई B.tech होना चाहिए और बीई B.tech जो होना चाहिए आपके पास फुल टाइम रेगुलर होना चाहिए। टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप की बात करें जिसमें Diploma वाले एलिजिबल होते हैं, तो कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए आपके पास Diploma होना चाहिए कंप्यूटर इंजीनियरिंग में, civil engineering में diploma, electrical engineering, electronics and communication, mechanical engineering, instrumentation and control. Stipend की बात करें तो आपको यहाँ पर जो डिग्री यानी कि बीई B.tech वाले हैं उनको तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ स्टाइपेंड देखने को मिलेगा और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर बारह हज़ार रुपये पर मंथ आपको स्टाइपेंड देखने को मिलेगा। अदर कंपनी के कंपेयर में आपको यहाँ पर अच्छा स्टाइपेंड देखने को मिल रहा है। तो अगर आप गवर्नमेंट अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन है कि आप डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी से अप्रेंटिसशिप कर सकते हैं। पीरियड ऑफ ट्रेनिंग की बात करें तो अप्रेंटिसशिप जो होता है नॉर्मली एक साल का होता है, तो यहाँ पर भी आपको वन ईयर का अप्रेंटिसशिप देखने को मिलेगा। कैसे आपको अप्लाई करना है यहाँ पर देख सकते हैं, डायरेक्ट लिंक आपको मिल जाएगा। इसका लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर देंगे, इस पर क्लिक करके आपको सिंपली अप्लाई करना है। अप्लाई ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है बाईस जून से ही। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि जो है वो इक्कीस जुलाई तक है। इक्कीस जुलाई तक आप इसमें ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब बात आती है Diploma डिग्री कब का पास आउट होना चाहिए, तो अगर आपने Diploma या डिग्री पास किया है 2022 में, 23 में या 24 में, तो आप इसमें अप्लाई करेंगे, यानी कि 2021 के पहले वाले कैंडिडेट इसमें अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अप्लाई करने के लिए आपके पास एन पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है, क्योंकि जब आप अप्लाई करेंगे तो वहां पर एन पोर्टल का रजिस्ट्रेशन नंबर मांगता है, जो कि वहां पर आपको डालना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो कोई भी एग्जाम नहीं होगा, डायरेक्ट आपने डिग्री या Diploma में जो परसेंटेज लाए हैं उसी के बेस पर इसमें सिलेक्शन हो देखने को मिलेगा। यानी कि एक मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा और उसके बाद यहाँ पर आईपीआर की ऑफिशियल वेबसाइट पर ये मेरिट लिस्ट जो है अपलोड किया जाएगा जब इसका रिजल्ट जारी होगा। एक अप्रेंटिसशिप है तो कंपनी की तरफ से आपको एकोमोडेशन फैसिलिटीज़ वगैरह आपको देखने को नहीं मिलेगा। आईपीआर गांधीनगर में आपको जॉब लोकेशन देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर पूरा लिंक दिया गया है। बाकी कोई क्वेरी है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मेल दिया गया है, इनसे पूछ सकते हैं। अप्लाई करने का प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है, इसका लिंक आपको हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो अगर आप अप्रेंटिसशिप करना चाहते हैं तो आईपीआर से कर सकते हैं। आ, हमने अप्लाई लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो आज के इस वीडियो में केवल इतना ही, अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।